नमस्कार दोस्तों बदलते सहर की धड़कन हेलो हाल्दवानी 91.2 FM पर आपका स्वागत है आज हमारी इसकारिकरम में हेलो हाल्दवानी 91.2 में उत्राखंड के पर्थम जो PCS बैच के पर्थम अस्थान पराप करने वाले और अच्छे लोग परशासक स्री ललित मौन रयाल ज सहितिकार की रूप में भी उनका काफी बड़ा नाम है आज हमारे इसकारिकरम में उपस्यत है ललित जी मैं आपका इसकारिकरम में स्वागत करता हूं कि आपने अपना अमूले शमय दिया और आप हमारी इसकारिकरम में सामिल ले धन्यवाद ललित जी आपके गद्य लेख के लिए ये काफी आशावान ख़वर होती है जो उसे अपने पाठकों से परसंसात्मक्टिपणिया मिलती हैं इसे रचनकार का मनोबल तो बढ़ता ही है उसे अच्छा लिखने के प्रेड़ना भी मिलती है लेकिन इसके साथ साथ हो इस पाइडर मैन वाली फिलिंग भी आती ह है कि with great power comes great responsibility फिर लेकर के उपर एक ये भाव भी आता है ये दबाब भी बना रहता है कि वो अपने पाठकों की अपिक्षाओं पर खरा उतर सके कहां आपका जन्म हुआ और आपकी जो प्रात्मे सिक्षा है कहां से शुरू हुए और उच्षा आपने कहां से ली तो इस बा में दोगी पट्टी में गाओं पढ़ता है बोगाला तो वहां जन्म हुआ मेरे पिता जी इसमें एजुकेशन में हेड मास्टर थे तो प्राइमरी एजुकेशन उनके साथ तिमली दोगी में तब वो पोस्टिट थे तो वहां रहकर हुई और माध्धमिक सिक्षा से लेकर तक यह रिशी केस में पूरी हुई नौकरी चाकरी की सुरुवात और PCS टॉपर होने के बारे में आप हमारे शुरुताओं को थोड़ा जानकारी दें कि आप आपने नौकरी कहां से शुरू की और पर्थम बैच के आप टॉपर रहे हैं PCS में तो इसके बारे में आप फिर उस समय अंडिवाइड़ यूपी था तो वहाँ पर ऑडिट सर्वीसिस के लिए चुना गया था तो इलहबाद में मैंने 6 साल करी वहाँ पर सेवाई दी फिर ये सेपरेट स्टेट बना तो इसमें परिक्षाई आई जित्वी और मुझे डिप्टी के लिए चुना गय और एक अच्छा साहित्य के रूप में आप लोगों के सामें प्रसुत कर रहे हैं तो अधिकान साहित्यकार की पर्थम रचना कविता रही है हमने देखा है कि जब बे कोई साहित्यकार तो तुकबंदी से सुरू करता है और चाए वह दो लाइन तेल लाइन से कवितां से जो सहाथिति की छेत्र में जो आपने गद्य रचना के रूप में रखा है तो प्रन्तो आपकी जो सुरुआती गद्दिलेखन थे पहले गद्दिलेखन से ही आपके जो है लोगों में चर्चा की बिसे रहे और एक रोचक बिसे के रूप में लोगों ने उनको पढ़ा पॉलिट्री को थोड़ा मैं इस व्यू में डिफरेंट मानता हूँ कि कविता उची चीज होती है और अभी तक मैं अपने को उसस्तर का नहीं आखता क्योंकि गध्य में अच्छा खासा मंजने के बाद ही हम लोग पॉलिट्री की तरब जा सकते हैं क्योंकि पॉलिट्री में बहुत कुछ बातें बहुत सीमी सब्दों में कहनी होती है और पॉलिट्री ऐसी होनी चाहिए जो मैसेच कनवे करती हो जो प्रेणा और प्रभाव पی कि बहुत experienced होने के बाद आप जो है तो अभी तक मैं अपने को यह मानता हूं कि यह learning phase है कभी आगे जो उस level को छूपाऊंगा तो पोईटे की तरब जाऊंगा कि निसंदे आप चुएंगे क्योंकि गद्या एक ऐसे सामगर्य जिससे ही जो है वो पंक्तिया निकलेंगी और जो काभी की रूप में लोगों के सामने आएंगे आपकी पहली लस्ना जो खड़क माफी की समिर्तियों में आपके गाओं की समिर्तियों से को समर्पित है उससे प्रेणा कहां से आपके अंदर आए और क्या बेचार आए कि आपको जो है अपने गाओं की जो इसमिर्तियों उनको एक सब्दों की रूप में पिरोकर और एक गद्य की रूप में लोगों के सामने आप रसूस करें उसमें बैसिकली बताते हैं कि जब और फ्लो होता है किस जिस दौर में हमने अपने गाओं को देखा था तो नगरी करन बहुत तेजी से हुआ है सारी जो में सूचना करान्ती के बाद तो बहुत ही तेजी से परिवर्तन हुए हैं जी तो वो वाला जो दौर था जो ट्रांजिस्मल से हम लोगों ने देखा था तो वो मेमरीज थी जेहन में तो शुरुवात ये की की पहले संस्मरन से लिखा जाए क्योंकि गद्दे में कहते हैं कि संस्मरन गद्दे विधा का अवकास है कि जब आप बड़े फॉर्मेट में नहीं जा सकते हैं तो आपको मेमोयर से शुरू करना चाहिए बहुत अच्छे एक प्रेटना और जो इस छ्चेतर में जाना चाहते हैं उनके लिए आपने दी है कि अपना जो आपके जो मेमोरी हैं जो आपके संस्मरन हैं में णरी ecology आप जो है लोगों के सामने एक साहते की रूप में परसुत करें तो बहतर रहता है और पथनिये भी होता है बहुत अच्छे आपने प्र आप सहर में रहते हुए भी आप सहरी नहीं है यह बहुत बड़ी बात है। इसके पीछे जो मैं समझता हूँ कि मेरी परवरिस गाओं में ही वही पला मणा तो वो जो अवस्था होती है टीन एज तक की वो अवस्था होती है कि जिसमें बच्चा बहुत तेजी से सीखता है और उसी अवस्था में आपकी आदतें अभी रुचियां यह बिक्सित होती है उनका आजिवना पर प्रभाव पड़ा रहता है इसके अलावा जो हमारी पेरेंटिंग जो पेरेंट्स हैं या घर है वो अभी भी वही हैं गाओं में तो उसमें आवागमन मेरा बना रहता है वो प्रभाह बना हुआ है और उन चीजों को रिजुनेट करने का आपको मौका मिलता रहता है और कड़ी अगर निरंतर बनी है तो फिर वह फिल्म जो है कंटिन्यू रहती है यह बहुत अच्छी बात है यह इससे प्रणा मिलती है कि हम लोग जो अपने गाओं से प्लाइन कर रहे हैं सहरों की तरफ अपने गाओं से पहाड़ से नौकरी के लिए हम भले आजाएं जिवनियापन बहुत जरूरी है लेकिन अपने जड़ से हम जुड़े रहें अपने संस्किर्ति से अपने गाओं से अपने पहार से हम जुड़े रहें यह बहुत बड़ी प्रेड़ना और आप जैसे एक अच्छे लोग परसासक यदि इस बात को कहते हैं तो यह बहुत ही बड़ी प्रेड़ना मारे नई पीड़ी के लिए है जब आपकी जो पुस्तक आई पहले खडगमाफी कि स्मिर्थियों है जिस भी ब्यक्तिने वो पड़ी होगी उसने अपने गाओं को संस्मेल गया मत उसे लगा कि मैं अपने गाओं के बारे में पढ़ रहा हू एक्चुली इस बीच जो है अर्बनाइजेसन है जो हमारे नगरी करण वो बहुत तीजी से हुआ है लेकिन उसके बावजूद भी 65-70% जो आबादी है वो ग्रामीन भारत में बसती है और ग्रामीन भारत में लखेती पाती है किसानी है पशुचारन है गोचारन है नदी न और जब आप उनी चीजों को उन केरी केचर्स को उन परसनल्टीज को उन मेमोयस को डिपिक्ट करते हैं तो घटनाएं भी कमोबेस एक जैसी होती है तो युनिवर्सल हो जाता है और जो ग्रामीन भारत है उस दौर में उदारी करन से पहले जो हमारी बाले आवस्था थी कि अच्छी बात है लेकिन सब्दों का उप्योग करना और उसको उससे जोड़ना यह बड़ी एक लेखक के होती है खुबी होती है और यही कारण रहा होगा कि हर किसी को आपके गद्दे में जो अपना गाउन हुजराया अलग-अलग जो लेखक रहे हैं अलग-अलग बिदह अलग-अलग सोच के अलग-अलग बैचार के उन सब से आपके तुलना करते हैं अक्छी हिंदी की जो शब्द संपदा है जो हमारी वकबलरी है वड़ी सम्रिध है तो इसमें कुछ खास जैसे उपादान है जब उनको आपको करना है कि जैसे आपको प्रकृति वर्ण करना ह है आपको सुरंगार का वरणन करना है आपको सौंदर यो केरना है या आपको कई पर वाग विदगता बेसंगती बिडम बना ये सब उकेरना है तो वहाँ पर जो तत्सन बहुलता है वो आपके लिए मददगार मन जाती है जब आपको गाउं का खाका कीचना है किरसी चाल की भाषा आएगे तो मेरा मानना है कि जैसा कथ जिस बात की गवाही दे भाषा भी वैसे आनी चाहिए और भाषा तो एक बहता हुआ प्रभाव है वो बहती चली जाती है और खुद बखुद वो फिट होती है कि कैसे प्रसंग में कौन सी भाषा आनी है जी बहुत आए वह एक कहने का मदब कि आप भाषा की प्रभा के साथ आपको बहना होगा अब आते हैं आपके जो दूसरी रचना थी आतासरी प्रयाग का था जो कि प्रतियों की प्रक्षाओं को समर्प्रतियों की सरश मारविक दास्तान है जिसका मुख्य केंद इलाबाद है जो प् प्रयागराज एक ऐसा जैसे आज कि हम कोटा जैवराजस्तान का कोटा फेमस है एक समय में जो है प्रयागराज बहुत इसके लिए प्रश्रिद्ध था और आपने उन युवाओं की सारी जो कठनाईयां जो पीड़ा है उस किताब में उसको उके रहा है यह तो यह बहुत उन खुद को साबित करने की चुनोती रहती है परिवार का लबाब होता है समाज का लबाब होता है तो इन कारणों से कई माईनोमन की दिंचरिया आम जंजियों से बिन हो जाती है फिर वो उन परिस्तितियों से कैसे जूजते हैं कैसे सामंजत से बिढ़ाते हैं तो वो अन जो इस्ट्रेस है जो एंजाइटी है तो उस कालखंड को पूरी जिन्दा दिले के साथ जीते हैं तो वो समय हमने गुजा रहा था तो सोचा कि उसे एक पाठक वर्ग के सामने रखा जाए उन्हें रोगरु कराया जाए तो मेमरी के आधार पर सोचा कि इसे पेंडाउन करना चाही तो इस तरीके से वो रचना प्रकाश में अगी बहुत ही अच्छी रचना थी और मुझे लगता है कि जिसने भी अपने जीवन में इस तरह का संगर्स किया हो तो उसे लगा हो कि उसकी कहानी है तो जब कोई किसी भी गद्दे को या कोई जो रचना होती है उसको पढ है वायद हमें आपने जो अब आपकी नई पुस्तक आई है जो आपने अपने स्च्छा के लिए अपने घर के लिए उस सारह का वुणन किया है तो यह बहूट बड़ी बात है और सबसे इसमें से बड़ी बात है कि अभी उनकी बारसी आने वाली है इसी मैंने इसे मौके पर एक उस्तकार है तो आप इसको जो है क्या इसका वो दियस शताब का इस तरह के जीवन से समझ दे जो भी इसमर्तिया या जो भी वातिया है तो उनसे आप कैसे जोड़ेंगे तो वो होता है कि जब इनसान चला जाता है तो फिर उसका अभाव बुरी तरह खलता है तो वो उस दोरान वो खास मनो दसासे में गुजर रहा था तो सोचाए कि ये जो टुकड़ों टुकड़ों में जो इसमर्तिया आ रही है इनको एका कार कर लिया जाए इसको पुस्तका आकार लाना चाहिए और फिर उनका जो जीवन था वो शांदार जीवन था तो इस्पाइरिंग था किसी भी कॉमन मेन के लिए वो गर्व करने लायक हो सकता था तो सोचा कि उन सारी इसमृतियों को एक साथ रख लें और उनको बाइग्राफिक उसको आकार दे दें तो इस तर किसी था इस टाइटल के वीचे क्या था इसका एक तो यह हिंदी की जो साहक बोली हैं पाहडी बोली है गड़वाली बोली का फुरेज है और यह जो गीता का कर्मयोग है उसको प्रतिविबित करता है कि कर्मयोगी तो कभी हार नहीं सकता दूसरा यह था कि यह हमारे वो कहते थे कि परिशरम से दरिद्रता का नास होता और कर्मयोगी कभी हारता नहीं है तीसरा इसमें यह था कि उनकी जो जीवन यात्रा थी वो संगर सील रही और उनकी अपनी परसनलिटी में जो गुण सबसे ज़्यादा हमें प्रभावित करता था वो था उनकी कर्म शीर करेगा और उनके जीवन दर्सन से भी वो मिल खाता था तो इस कारण ऐसा सिर सखाया तो ललिजी आपके इस पुस्तक से मुझे जो निसकर्ष निकलता ही निकलता है कि एक तो इसका जो टाइटल है विसे है यही एक प्रिणना है यह आओं के लिए जो बहुत कम संगर्स में करें जो हमता लेते हैं। और उप्ता तो है इस में है ना उफिताब जब आप लिखते समय आपने यहां तंड़स टालमेल कंशें कैसे बढ़ाया dealing जब आप अपने किसी close relation पे या पिता पे लिखते हैं तो पिता का किरदार बहुत बड़ा होता है और वो जो कहोत होती है कि बाप-बाप होता है तो इसमें basically सबसे ज़्यादा चुनोती आती है content को लेके कि पिता के बारे में जब आप लिख रहे हैं तो आपके पास बहुत कुछ होता है लेकिन वो बहुत common होता है या आपके पास कुछ भी नहीं होता तो ऐसे में फिर मुश्किल होती है कि इसमें से select किन-किन परसंगों को किया जाए तो फिर मैंने ये कोशिश की कि जो उनकी life के landmarks थे जो निरनाय घटनाय थी या जो उनके life के turning points थे उनको note down किया फिर ऐसे परसंग जिनसे उनके बिक्तितुगा कोई खास पहलू उबरता हो या उन events को चुनने की कोशिश की जिनसे उनका मुकमल रूपा कारू भरता हो तो लिखने का समय भी ऐसा था कि उन्हें गए कम ही समय भीता था तो वो जो उदगार होते हैं फिर ये भी मालूम था कि भाउकता जो है आपकी writing को चौपट कर देती है क्योंकि जो लिखता है तो उसे पाटकों के जेहन का भी अंदाजा होता है अनुमान होता है और कोई भी रीडर हो वो प्रमानिकता को पसंद करता है तो इस वज़े से इसमें balance बनानी की कोशिश की गई है बहुत बढ़ गया और इसका balance जो भूमिका इसमें परसिद्ध साहित्यका लिया धर्जे गुरुजी ने लिखिया है उनकी भूमिका से इस पस्ट होता है कि आपका एक तो सहे जता थी इसमें और इसको नोने जीवन रस से भिगा हुआ प्राणवान गद्धिका है यह अप आप यह मानते हैं कि लेखन के लिए जिवनता सरसता अनुवारी है और तभी पाठक तक सहिजता से बात पहुश पाती है मत उसमें जीवनता होनी चाहिए屹ा सरसता होनी चाहिए साहित्य की कई सारी डेफिनेशन्स दी गई हैं तो एक फ्रेज कहा जाता कि सहित्त स्य भाव साहित्यम कि वो सब के लिए हो सब के सहित हो सब को साथ लेके चलता हो अगर मैं केवल उनको टारगेटेट और उनकी नीजी उपलब्धिया नीजी ब्योरे लिखता अपने फादर क तो फिर मेरे परिवार के लिए है उसकी सेंटिमेंटल वेल्यू रह जाती बाकी पाठक को उससे क्या लेना देना तो लेखन आपका सरस होना चाहिए सहज होना चाहिए तब ही उसाहित्य बनेगा और वो संस्कृत में कहते हैं कि रसा साव है जहां तक संभ़ हो लेखक को ज बचना चाहिए और जो आपका ब्रिटानिका एंसाइकलोपीडिया है वो डिफाइन करता है कि बेस्ट एक्सप्रेशन और बेस्ट थाउट्स इस लेट्रेचर और एक और मेरा सजिसन रहता है कि लिखको जो है पांडित्य बगारने से बचना चाहिए उसे पाठक खीजता ह उसे उपदेशात्मक्ता से बचना चाहिए जो विचार है जो थौट्स है जो आपका मैसेज है वह आपके कथे के प्रवाह के साथ आटोमेटिकली आ जाता है और फिर जो रीडर होता है वो इतना स्मार्ट होता है तो बिट्वीन दा लाइन से लेखक को पकड़ लेता है उ और दूसरी बात एक मैं कहूं कि जो अभी आपकी किताब जी जो कारी कभी न हारी लगबक दस परतिसाथ आपने इसमें गड़वाली सब्दों का प्रियोग किया है और कुछ लोगों का कहना है कि इस तरह की जो रचनाई होती है इनमेदी आप स्थानिय बोली भासा का प्र मैं थोड़ा से इसमें अलग विचार रखता हूं कि जो प्रमानिकता है साहित्य की या आपको उसमें लोक लाना है संस्कृति लानी है तो उसकी प्रमानिकता के लिए परिवेश और परिवेश की भासा जरूरी है बहुत जरूरी है और फिर जो लोक भासा है वो अपने को उनका वहन करती आ रही है उधारन के लिए मैलाँचल की बात हम करते हैं तो उसमें जो मगही है और जो वहां की संथाल जिवर ढगा और मादल बगाजते हैं या वहां पर जो विक्टा नाच होता है, विदापथ नाच होता है या कुमर विज्य भान की गता होती है तो उस अस्थानी बोली के कारण कमला नदी के किनारे वाला मेरी गंज आपको इतना मोहक लगता है कि आपका मन होता है कि कास में मेरी गंज में होता तो जो लोक बोली है उसमें expression की भी हजार गुना ज़्यादा ताकत होती है कि आप जो है दो अक्षणों के शब्द में इतना कुछ कह जाते है तो जो देशत सब्द होते हैं वो हमारे भाषा में, हमारे जीवन में इतने ज़्यादा रचे बसे हुए है जब किसान खेतों में निराई करते हुए लंबा अलाप लेता है तो पस्ची में जो illusionary reality वाली बात है वो वहाँ पर साबित होती है तो इस कारण जो परिवेश की भासा है उसको मतलब एक certain ratio में मैंने जरूरी समझा यह बहुत अच्छी बात है और यह आपने सहे का कि जितना लोग होगा उतने उसमें लोग जोड़ेंगे यह बहुत बड़ी बात है अपना आप में पाठखों के परतिपध्यता तो समझ में आती है लेकिन लेखक का किसी वाद विसेश से लगाओ या रचना में उसका प्रभाव जरूरी है क्या किसी विसेश वाद से लगाओ अति रंजना किसी भी मामले में ठीक नहीं होती जो अच्छा है स्रेश्ठ है जो यथार्थ है उसे आना चाहिए चाहिए वो किसी वी वाद या इजम से तालुक रखता हो फिर कोई भी पंथ है, कोई विचार है, कोई वाद है, कोई इजम है, वो सुरुवात उसकी रूढियों के खिलाब होती है, और अच्छाईयों के लेकर उसकी सुरुवात होती है, लेकिन होते होते, जब निश्चित समय अंतराल भीता है, तो उसमें भी खूबिया खामिया आ तो वो आएं, फिर मेरा मानना है कि किसी वाद के परती अगर आप पुर्वाक रहा रखते हैं, तो वो न्यूनादिक रूप से आपकी समधिरिष्टी को बाधित करता है, हमारे ही पुराने प्राचीन वांगमे मिलें, तो उसमें सांखे से लेकर विदान तक सरदर्शन की बे पुर्ण बनाता है. मतलब उसमें कोई गहन दन नहीं है, कुछ नहीं है, तो इसके बारे में आप क्या कहना है, आप क्या बानते हैं इसके? इसमें एक सीर्स व्यंगिकार हैं, ग्यान चत्रुवेदी जी, तो उनकी राय से मैं बहुत गहरे से इतिफाक रखता हूँ, ग्यान जी कहता है कि मैं खूब पढ़ता हूँ, और बुरी किताबों को तो मैं मन लगा के पढ़ता हूँ, उससे सबक लेता हूँ कि ऐसा तो पुराने लिख दिया, लेकिन पदा जला कि उससे लाग गुना पहले बड़े लिखकों ने, पुराने लिखकों ने, किसी भी उसमें, सास्त्री उसमें, छेत्री उसमें, किसी ने पहले लिखाओ, तो रीडिंग के हैबिट से होता है कि आप पुनराव विरत्ती दोस से समपन हो, तो जो कि पॉसिबल नहीं है, तो पढ़ने से ही लेखन की सुरुवात तभी होती जब आप खुब पढ़ लेते हैं, फिर वो होता है कि सो किताबें पढ़ेंगे तो फिर दो किताबों का अर्क निकलेगा, बहुत अच्छा आपने एक जानकरी दी और एक संदेश भी है, आपकी तीसरी रचना के कवर पेज पर सोध प्रकाश चौथी रचना चाकरी चतुरंग की चर्चा है, इसकी बिसेबस्तों के बारे में हमारे सुरुताओं को आप कुछ बताना चाहेंगे कि चातुरी जो चाकरी चतुरंग है, यह टाइटल आपने क्यों चुना और इसके पीछे क्या रिजिन था आपका, बिसिकली यह एक आपनियासिक आकार की रचना है, और इसमें जो हमारा सिस्टम है बेवस्ता है, उसका प्रतिवी में उकरने की कोशिस की गई है, तो यह किताब जो है, आएगी शिकर ही पार्टकों के बीच पब्लिकेसन में है, चलत इसलते हमारे सहते प्रीमिस रोताओं से कुछ आप आप मोश्ष कहना चाहिए, तो उनको किस तरह का पैटन अपना चाहिए, किस तरह का सहते जो है, उनको लिखना चाहिए और सहुति Ciकली कवाना समय उनको किन बातों का इव treatments कर देखना चाहिए? जो हमारे readers हैं उनके लिए यह कहना है कि वो अपने मिजाज का पढ़ें इस तरी यह पढ़ें अच्छा पढ़ें पढ़ने से मानसिक छितिज का बिस्तार होता है पढ़ने की जो आदत है वो आपका entertainment तो करती है उसके साथ साथ आपको नए समाधान देती है नए विकल्ब देती है और जो हमारे नवागंतुक नवोदित लेखक हैं वो भी लिखने में जल्दबाजी के बजाए मेरा कहना है कि एक illustration है रागदरबारी का कि वो चार-पांच साल में लिखी गई और स्रिलाल जी ने उसके पांच ड्राफ्ट किये तो थोड़ा हमें patience इस generation में कम होता जा रहा है अगर हम rewrite करें उसका draft कम से कम तीन तो आना ही चाहिए फिर जो आपका best है वो बाहर आएगा तो यह कहना था यह बहुत अच्छा बात है और आज आप हमारे बदलते सहर की धड़कन हेलो हालदवानी 91.2 एफम पर आप आये हैं और यह आपका बहुत बहुत आभार कि आपने आज इस कारिकरव में अपना समय दिया और इसके लिए हम आपका आभार प्रकट करते हैं विश्विद्याला की तरफ से क्योंकि हैलो हालदवानी उतरा खंड मुक्त विश्विद्याला का ही एक सामदा रेडियो केंदर है और यहाँ पर हम इस तरह के जो बरिष्ट साहितिकार है या किसी विश्य छेत्रों जिनका योगदान है किसिक बुलाकर कोशिश करते हैं जो कि अपने उस्षरोता हों को उनके माद्रेंग से कुछ प्रेड़ना या कुछ संदिश दें तो आपका बहुत-बहुत आभार लड़ी जी आप शेत्कारी करेव रहाए कि